हेलो दोस्तों, evil enigma में आपका फिर से स्वागत है। आप सब लोगों ने विशिंग वेल तो जरूर सुनी होगी, और अगर आपने ऐसी वेल कहीं देखी है तो हमें कमेंट में जरूर बताएं। पर क्या आप लोगों ने कभी haunted well सुनी है? अगर नहीं सुनी तो आज आपको haunted well की कहानी बताएंगे, जहां लोग जाने से डरते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मौत का कुआं। दोस्तों, मुंबई बहुत ही अच्छा शहर है जहां सारी फैसिलिटीज हैं। वहीं कुछ ऐसे गांव भी है जो मुंबई में होकर भी पूरी तरह से फैसिलिटीज से भरे नहीं हैं। ऐसी जगह महिम मुंबई में है जहां dsouza chawl है। लोगों का मानना है कि यहाँ एक वेल है, यानी कुआं है, जो हॉन्टेड है। और ये हॉन्टेड दो कारणों से है। एक तो ये बॉर्डरलेस है, कुआं पूरा खुला है जिसमें गिरे तो बचना मुश्किल है। दूसरा कारण है जो लोगों को हिला कर रख देता है, वो कारण है कि यहाँ एक औरत का साया है जो हर रात आकर लोगों को अपने पास बुलाती है। हर रात वो औरत यहाँ दिखती है और लोगों ने रातों को इस कुएं के पास जाना बंद कर दिया। आइए जानते हैं यहाँ ऐसा क्या हुआ जिसने इस कुएं को इतना हॉन्टेड बना दिया। दरअसल दोस्तों, इस कुएं का सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता था और यहाँ पानी के लिए चौबीस घंटे लोग रहते थे। एक दिन एक औरत इस कुएं में गिर गई जिसको किसी ने नहीं बचाया, और उसने बचने की बहुत कोशिश की। उसने बहुत गुहार लगाई कि उसकी मदद करके उसे बचाया जा सके, पर किसी ने उसकी मदद नहीं की। उसी दिन के बाद से उस औरत की आत्मा इस कुएं में रहने लगी। लेकिन बाद में उस औरत की डेड बॉडी का अंतिम संस्कार कर दिया गया। इस कुएं के आसपास बहुत हादसे घटते हैं। एक बार एक औरत शाम के समय पानी के लिए कुएं के पास गई तो कुएं में किसी बच्चे की रोने की आवाजें सुनी। जैसे ही उसने कुएं में झांका तो पानी का रंग लाल हो गया, मानो जैसे कुएं में पानी नहीं खून था। ऐसा ही एक हादसा यहाँ एक व्यक्ति के साथ हुआ। जब वो कुएं के पास से गुजर रहा था तो उसने देखा कि एक औरत कुएं की तरफ बैठी है और कुएं में गिरने वाली है। तभी वो कुएं के पास गया उसे बचाने के लिए और औरत का हाथ पकड़ने लगा तो औरत गायब हो गई और वो व्यक्ति उस कुएं में गिरते गिरते बचा। बहुत हादसों के बाद यहाँ रात में जाना लोगों ने बंद कर दिया। ऐसा माना जाता है कि रोज रात को उस औरत का भूत इस कुएं के पास टहलता है। ऐसा माना जाता है कि आज भी वो औरत कुएं के पास आती है, बैठती है और रोती है। कई बार लोगों ने चीखने और चिल्लाने की आवाजें भी सुनी है और इसी कारण से इसे one of the most haunted place of India की लिस्ट में शामिल किया गया है।